Hi friends, welcome to my channel. Friends, इस ड्रिंक को पीने से पाचन से जुड़ी परेशानियाँ को भी दूर किया जाता है। ये ड्रिंक जो है इसमें फाइबर और पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा होता है। इससे कब्ज की समस्या से भी छुटकारा मिलता है और इन सब के अलावा इस जूस में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में मदद करता है और आपको कई तरह की बीमारियों से भी बचाता है। इस जूस में और इतना ही नहीं, इस जूस को सेवन करने से वज़न को भी कम करने में मदद मिलता है। और अगर आप डायबिटीज़ की मरीज़ हैं तो आपके लिए भी इस जूस का सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है। इसका रोज़ाना सेवन से करीब आप इसे आधा गिलास रोज़ सेवन कर सकते हैं और इस सेवन से डायबिटीज़ भी कंट्रोल होता है। और यदि आप हाई ब्लड प्रेशर का मरीज़ हैं तो उसमें भी इस जूस का काफ़ी लाभदायक होता है फ्रेंड्स। और इस जूस का पीने का सही समय है सुबह। ऐसे में खाली पेट यदि इस जूस को पीते हैं तो आपको जल्दी जल्दी भूख भी नहीं लगती है। इसी कारण आपका वज़न कम करने में मदद मिलता है। इसे आप ओवर डाइटिंग से बच जाते हैं और इस तरह से वज़न को भी कंट्रोल करने में असरदार होता है। और इस जूस में मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करता है। साथ ही इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण शरीर में मौजूद विषाक्त पदार्थ को भी बाहर निकालने में मदद करता है। और ये सफ़ेद कद्दू भी इसे कहा जाता है, इसे पीठा भी कहा जाता है, इसका मिठाई भी बनता है और ये वाइट पंपिंग का नाम से भी जाना जाता है। सफ़ेद कद्दू में पानी की भरपूर मात्रा होती है और ये ठंडी तासीर शरीर को हाइड्रेट रखने के साथ साथ बॉडी को भी कूल भी बनाए रखती है। तो इसे आप गर्मियों में लेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। ठंडी के मौसम में यदि ज़रूरी पड़े तो थोड़ा सा आप इसे ले सकते हैं। ऐसी भी कहा जाता है कि ज़्यादा सेवन करने से हानि भी हो सकता है, इसलिए आप इसे गर्मियों के मौसम में करीब 100 ग्राम का आप रोज़ ले सकते हैं इसे। तो इसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए गर्मियों के मौसम में ज़्यादा अच्छा होता है।
और इसे हम अच्छे से धो के काट दिए हैं और इसके साथ हम बीज भी इसमें डालेंगे। और इसमें अब हम थोड़ा सा डालेंगे टमाटर और गाजर, ये भी बहुत हेल्दी होता है हमारे शरीर के लिए। तो ये सारे मिलाकर हम इसे मिक्सी के जार में जूस बना लेंगे।
इस जूस का सेवन करने से बैड कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने के साथ साथ शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल को बनाए रखता है।
इसकी तासीर ठंडी होती, इसलिए सर्दियों में इसे लेने से थोड़ा परहेज करें, कम ही मात्रा में इसका सेवन करना चाहिए। और यदि जिनको बहुत पहले से ही घुटनों में या जोड़ों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है तो डॉक्टर का सलाह से ही लेना चाहिए। या जिसे खांसी जुकाम की दिक्कतें रहती है उन लोगों को भी सर्दियों में इसका सेवन करने से थोड़ा बचना चाहिए। या अगर आप सेवन करना ही चाहते हैं तो इसका किसी डॉक्टर से सलाह लेकर ही करें। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगेगी तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो को दोस्तों, फैमिली मेम्बर से भी शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा फ्रेंड्स। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो लेके। तो आप लोग अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। मैं जो भी मैं वीडियो इसमें डालती हूँ बहुत मेहनत लगती है, इसे हम अच्छी अच्छी जानकारियाँ सर्च करके इकट्ठा करती हूँ, उसके बाद ही मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। आप मेरा वीडियो देखने के बाद आप गूगल या फेसबुक पर या यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। और नए हैं मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you, bye friends.